सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। सैमसंग ने जो अपनी डिवाइसेस की लिस्ट है सिक्योरिटी पैच अपडेट्स के लिए, इसमें कुछ चेंजेस किए हैं और इस बार काफ़ी बड़े बदलाव यहाँ पर इस लिस्ट में सैमसंग की तरफ से किए गए हैं। दोस्तों सैमसंग ने काफ़ी सारे नए डिवाइसेस को लिस्ट में शामिल किया है और जो कुछ पुराने डिवाइसेस हैं उनको लिस्ट में अलग पोजीशन प्रोवाइड कर दी है। तो जितने भी चेंजेस किए गए हैं उनके बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। सबसे पहले अगर बात करें उन डिवाइसेस की जिनको Samsung monthly security patch update provide करेगा, तो यहाँ पे अब आपको जो सैमसंग के गैलेक्सी एस सेवन और एस सेवन एज है दोनों ही डिवाइसेस नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि इन्होंने अपने तीन साल कंप्लीट कर लिए हैं और सैमसंग अब इनको मंथली सिक्योरिटी पैच प्रोवाइड नहीं करने वाला है। इसके अलावा सैमसंग की तरफ से अभी हाल में लॉन्च हुए Samsung Galaxy S ten, S ten plus और एस टेन ई तीनों ही जो डिवाइसेस है इनको इस लिस्ट में ऐड कर लिया गया है। इसके अलावा लिस्ट में कोई भी और चेंज आपको नहीं देखने को मिलेगा। अगर बात करें यहाँ पर क्वार्टरली पैच वाले डिवाइसेस की लिस्ट की जिनको तीन या चार महीने में एक बार अपडेट मिलती है, तो यहाँ पर गुड न्यूज़ है सैमसंग के गैलेक्सी एस सेवन और एस सेवन एज यूजर्स के लिए, क्योंकि इन दोनों ही डिवाइसेस को अब जो क्वार्टरली सिक्योरिटी पैच अपडेट्स है वो मिलने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर जो सैमसंग का Galaxy A two core, A ten, A twenty, A thirty, A forty, A fifty और ए सेवेंटी है, ये जो भी डिवाइस सैमसंग ने अभी लॉन्च किए हैं हाल ही में, इन सबको इस लिस्ट में ऐड कर लिया है। इसके अलावा जो Samsung Galaxy M ten, M twenty और एम थर्टी है वो भी लिस्ट में ऐड कर लिए गए हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे डिवाइसेस लिस्ट में शामिल है जिनको आप देख सकते हैं। फिलहाल लिस्ट में और भी कोई चेंज नहीं हुआ है, जो पहले डिवाइसेस लिस्ट में शामिल थे वो वैसे के वैसे बने हुए हैं, किसी भी डिवाइस को रिमूव नहीं किया गया है, सिर्फ नए डिवाइसेस को ऐड ही किया गया है। इसके अलावा जो रेगुलर सिक्योरिटी पैच वाली लिस्ट है उसमें भी कोई बदलाव नहीं हुआ है, जो डिवाइसेस जो पहले की तरह बने हुए हैं। मैं आपको बता दूं कि रेगुलर सिक्योरिटी पैच में डिवाइसेस को रखा जाता है जो कि पुराने हो चुके हैं और सैमसंग उनको अभी भी कुछ कुछ अपडेट्स प्रोवाइड करता है। तो गाइज मेरे ख्याल से यहाँ पर जो गैलेक्सी एस सेवन यूजर्स है या सैमसंग के सभी यूजर्स के लिए गुड न्यूज़ निकल कर आई है, क्योंकि सैमसंग अपने डिवाइसेस को तीन साल से ज़्यादा तक अपडेट्स प्रोवाइड करने वाला है। इसके अलावा जो सैमसंग ए सीरीज़ और एस टेन सीरीज़ के यूजर्स हैं उनके लिए भी गुड न्यूज़ है कि इन डिवाइसेस को अब इस लिस्ट में ऐड कर लिया गया है। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। डिवाइसेस के अपडेट्स के बारे में आपको चैनल पर जानकारी मिलती रहेगी। अगर आपके किसी भी तरह के कोई सवाल या सुझाव हो तो उनको नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर डाल दीजिएगा, उनके रिप्लाई आपको मिल जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको जब भी कोई नई अपडेट आए तो तुरंत चैनल पर उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाए।